नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। 18वीं Lok Sabha का पहला सत्र 24 June से शुरू होगा। बुधवार को ही केंद्र सरकार की ओर से इसकी अधिसूचना जारी की गई है, जिसके अनुसार इस बार 24 June से 18वीं Lok Sabha का पहला सत्र शुरू होगा और 3 जुलाई तक Lok Sabha का सत्र चलेगा। इसी तरीके से राज्यसभा का सत्र भी उसी दौरान चलेगा। हालांकि राज्यसभा सत्र के शुरू होने की तारीखें अलग रहेंगी। दरअसल बुधवार को केंद्रीय संसदीय कार्य मंत्री किरेन रिजिजू ने इसकी जानकारी दी। उनके अनुसार 18वीं Lok Sabha का सत्र 24 June 2024 से शुरू होगा और 3 जुलाई 2024 तक चलेगा। इस दौरान नवनिर्वाचित सदस्यों के शपथ ग्रहण, प्रतिज्ञान, अध्यक्ष के चुनाव, राष्ट्रपति के अभिभाषण और उस पर चर्चा होगी। Lok Sabha का दो जहां सत्र अठारह चौबीस June से शुरू होगा, वहीं अगर हम बात करें राज्यसभा की तो राज्यसभा का दो सौ चौंसठवां सत्र 27 June 2024 से शुरू होगा और 3 जुलाई 2024 को समाप्त होगा। यानी कि दोनों सत्र जहां समाप्त 3 जुलाई को एक साथ होंगे, वहीं उनके शुरू होने की तारीख अलग-अलग होगी। जहां Lok Sabha 24 June से शुरू होगी, वहीं राज्यसभा का सत्र 27 June से शुरू होगा। अगर बात करें 18वीं Lok Sabha में चुने हुए संसदीय चुनाव की, तो इस बार 1 June को 7 सत्र चरणों में Lok Sabha के चुनाव हुए और 4 June को नतीजे आए। चुनाव परिणाम किसी भी दल को पूर्ण बहुमत के अनुरूप नहीं रहे। वहीं भारतीय जनता पार्टी को सर्वाधिक 240 Lok Sabha की सीटों पर जीत मिली। हालांकि एनडीए के अन्य घटक दलों के सहयोग से तीसरी बार एनडीए बहुमत में आ चुकी है और सरकार भी बना चुकी है। जहां एनडीए में भारतीय जनता पार्टी 240 सीटों के साथ सबसे बड़ी पार्टी है, वहीं दूसरे नंबर पर तेलुगु देशम पार्टी है और तीसरे नंबर पर जनता दल यूनाइटेड है। 9 June को प्रधानमंत्री के रूप में नरेंद्र मोदी ने तीसरी बार शपथ ली। साथ ही मंत्रिमंडल के 71 सदस्यों को भी शपथ दिलाई गई। अधिकांश मंत्रियों ने मंगलवार यानी कि 11 June से अपने विभागों का प्रभार संभाल लिया है। लेकिन इस बीच अब नई सरकार संसदीय कामकाज के लिए 24 June को पहली बार संसद में दिखेगी और इस दौरान सभी निर्वाचित सदस्यों का शपथ ग्रहण होगा। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू सदन में अभिभाषण देंगी। यह पहला मौका होगा जब सदन में नरेंद्र मोदी गठबंधन सरकार के मुखिया के तौर पर दिखेंगे। वहीं विपक्ष के नेता के तौर पर कांग्रेस के rahul gandhi दिख सकते हैं। इस बार कांग्रेस के निन्यानवे सांसद जीतकर आए हैं। वहीं विपक्ष में दूसरी सबसे बड़ी पार्टी के रूप में समाजवादी पार्टी है, जिसके प्रमुख अखिलेश यादव हैं। ऐसे में इस बार एक मजबूत विपक्ष से सत्ता पक्ष का सामना होना माना जा रहा है। इन तमाम चीजों के बीच 24 June से शुरू हुए रहे Lok Sabha के सत्र में यह पहला मौका होगा जब नरेंद्र मोदी एक गठबंधन सरकार के मुखिया के तौर पर सदन में उपस्थित रहेंगे और साथ ही साथ जहां नए सदस्य यानी कि जितने भी नवनिर्वाचित सांसद जीत कर आए हैं उन सब के शपथ ग्रहण का तो काम होगा ही। इसके अतिरिक्त सब सरकार की सबसे पहली अग्नि परीक्षा उस समय होगी जब स्पीकर के निर्वाचन के दौरान जब उनका अध्यक्ष कौन बनेंगे, इसे लेकर के उस दौरान सदन में बहुमत दिखाना होगा। और तब अध्यक्ष का चुनाव सबसे बेहद इसलिए अहम होगा क्योंकि किन्हें अध्यक्ष बनाया जाएगा इसे लेकर के जो अंतिम निर्णय लिया जाएगा उसमें कितने सांसद उस दौरान सरकार के पक्ष में रहते हैं, यही सरकार के लिए भी एक तरीके से बहुमत साबित करने का सबसे आसान और सबसे एक तरीके से कहते हैं संकेत होगा कि हाँ, सरकार पूर्ण बहुमत में है। तो सरकार के लिए अट्ठारह 24 June से जो शुरू हुआ रहा 18वीं Lok Sabha का संसदीय सत्र शुरू हो रहा है, इसमें सरकार सबसे पहले अध्यक्षीय चुनाव के दौरान बहुमत साबित करेगी और उसके बाद फिर सरकार सदन में अपना बहुमत साबित करेगी।